हेलो प्यारे बच्चों, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सी कहानी लेकर आई हूँ, जिसको आप पढ़ेंगे तो आपको बहुत मज़ा आने वाला है। ये कहानी है एक घमंडी हाथी की। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी इस वीडियो को। एक हाथी नदी में नहा रहा था। उसने नदी में अपनी परछाई देखी और सोचा, मैं मैं सब जानवरों से बड़ा हूँ, मुझे जंगल का राजा होना चाहिए। हाथी ने सब जानवरों जानवरों को बुलाया और कहा, देखो मैं कितना बड़ा और ताकतवर हूँ, इसलिए मैं तुम सब का राजा हूँ। सब जानवर डर गए, उन्होंने उसे राजा मान लिया। एक चींटी ने हाथी हाथी को राजा मानने से मना कर दिया। हाथी ने उसे सूंड में उठाकर मारना मारना चाहा। चींटी ने हाथी की सूंड में कई जगह काट लिया। हाथी तड़प उठा। उसने बार बार सूंड घुमाकर चींटी को निकालना चाहा, पर सफल नहीं हुआ। अंत में उसने चींटी से हार मान ली। चींटी उसकी सूंड से बाहर आ गई। वह बोली, हमें किसी बात पर घमंड नहीं करना चाहिए। आज की हमारी जो शिक्षा है वो है कि हमें कभी भी किसी चीज़ पे घमंड नहीं करना चाहिए। तो आपको अगर ये कहानी अच्छी लगी हो, पढ़ने में मज़ा आया हो, तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और मुझे बताइए कि आपको और कौन-कौन सी कहानियाँ चाहिए, मैं वो लेकर आऊँगी। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिए और बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। बाय बाय बच्चों।